दिन रवीवार को दिल्ली के अंदर छत्र साल स्टेडियम में पूरी दिल्ली की जनता के साथ आमादमी पार्टी के रास्टी सयोजक आदनी अरविंद केजरिवाल जी जनता की आदालत कारिकरम करेंगे जब केजरिवाल साहब ने इस्तीफा दिया था तो उन्होंने ये संकल्प लिया था ये तैं किया था कि अब पूरी दिल्ली में वो जनता की आदालत में जाएंगे क्योंकि मानिये सर्वोच्य नयायाले ने उनको जमानत दे दी प्रधान मंत्री जी ने जिन संस्थाओं को उनके पीछे लगाया था इडी सीवियाई को कुछ भी नहीं मिला उनके खिलाफ देश की सर्वोच्य अदालत ने उनको जमानत दे दी उसके बाद भी केजरिवाल जी ने कहा कि हम जनता से इमानदारी का प्रमाण पत्र लेकर सत्ता में आएंगे जब दिल्ली की जनता उनको इमानदारी का प्रमाण पत्र देगी तब वो मुख्य मंत्री के कुरसी पर बैठेंगे मैं समझता हूँ आजादी के बाद से लेके आस तक एक भी उदारन आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिसमें किसी मुख्य मंत्री ने इतना साहस दिखाया हो कि अपना पद एक बार नहीं दो बार त्याग कर वसूलों और सिध्धानतों के लिए जनता के बीच में गए और चुनाव लड़े और जनता की अदालत से मुझे पूरा भरोसा और यकीन है कि जैसे एक बार सरसट सीट आई एक बार बासट सीट आई इस बार भी प्रचंड बहुमत के साथ दिल्ली की जनता इमानदारी का प्रमारपत्र अर्विंद केजरिवाल जी को देगी और वो मुख्य मंत्री की कुर मुज़ूर्गों से अपील करूंगा प्राथना करूंगा कि जो जनता की अदालत 6 अक्तूबर को 6 साल स्टेडियम में प्राता 11 बजे से लग रही है अर्विंद केजरिवाल जो जनता की अदालत लगा रहे हैं उस जनता की अदालत में आप भारी से भारी संख्या में प्राथनारों को उनकी बातचीत को सुनिये और अपना प्रमार पत्र दीजिये